मैं एडवोकेट सुमित कुमार झा आप सभी का अपने YouTube channel book of Indian law में स्वागत करता हूँ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि divorce का पिटीशन, तलाक याचिका कहाँ डालें, अर्जी कहाँ डालें, तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कि divorce का पिटीशन, तलाक की अर्जी कहाँ डाली जाती है, कहाँ डाली जानी चाहिए। सबसे पहले आपको जानना होगा कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में डालेंगे आप divorce का जो पिटीशन है, तलाक याचिका जो है वो आप डालेंगे कहाँ, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में। अब क्वेश्चन है कि कौन से डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, तो आइए जानते हैं। सबसे पहले जहाँ पर आपकी शादी हुई है वो उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप डाल सकते हैं। दूसरा, जहाँ रिस्पोंडेंट रहता हो, अपोजिट पार्टी जहाँ रहता हो उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप डाल सकते हैं। मान के चलिए अगर आप पत्नी हैं तो पति जहाँ रहता है उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, अगर आप पति हैं तो पत्नी जिस जिले में रहती है उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आप फाइल कर सकते हैं। तीसरा, जहाँ पर आप दोनों लास्ट रहे हों, ठीक है, आप दोनों जहाँ पर लास्ट रह रहे थे उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी आप फाइल कर सकते हैं, दोनों में से कोई भी। उसके बाद एक एक्स्ट्रा पावर दिया गया है पत्नी को कि वाइफ जहाँ रहती है, पिटीशन देने वक्त में वो जहाँ है उसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में वो पिटीशन डाल देगी। फॉर एग्जाम्पल जानिए कि वो रह रही थी दिल्ली में, ठीक है, रिस्पोंडेंट भी है दिल्ली में, तो रिस्पोंडेंट दिल्ली में है तो दिल्ली में तो डाल ही डाल ही सकती है, ठीक है, खुद दिल्ली में थी तो दिल्ली में डाल सकती है। अब वो आ गई बिहार, अपने मायके आ सकती है, उसका नौकरी बिहार में हो सकता है, तो वो बिहार आ गई और सर्कमस्टांसेस सपोर्ट कर दे, उनका मन हो गया divorce फाइल करने का, तो वो क्या करेंगी कि बिहार में जिस डिस्ट्रिक्ट में वो है उसी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फाइल कर देंगी। ये सिर्फ पत्नी के लिए है, पति ऐसा नहीं कर सकता है। पति के लिए जो हमने पहले कंडीशंस बताया है वही रहेगा, ठीक है। आई होप कि यहाँ तक समझ आ गया होगा। इसके बाद एक कंडीशन है कि हमको मालूम ही नहीं है कि वो कहाँ रह रहा है, पता ही नहीं है, सात साल बीत गया, आठ साल बीत गया, कहाँ है, जीवित है या नहीं है, कुछ पता नहीं है कि वो नॉर्मली कहाँ है। तब जाकर के हम उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फाइल कर सकते हैं जहाँ पर वो नॉर्मली हो सकते हैं। अगर वो वहाँ हो, अगर वो होते तो वहीं होते, ठीक है। इसका मतलब मान के चलिए कि मेरा घर, मेरा पुश्तैनी घर है, हम बचपन से लेकर के इसी घर में रहे, झंझारपुर में। हम नॉर्मली अगर रहेंगे तो हम झंझारपुर में रहेंगे। अगर मेरा परिस्थिति खराब हो जाएगा कहीं पर भी तो हम अपने पुश्तैनी घर में आएंगे, अपने पिताजी के घर में आएंगे, या मेरा अगर बनाया हुआ है तो हम अपने घर में जाएंगे। जनरली लोग पिता के घर में ही जाता है। तो तो उस एड्रेस पर, ठीक है, उस एड्रेस पर उस डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में भी आप जो है divorce पिटीशन डाल सकते हैं। जहां पर अगर होते तो वहां होते, इस बात को कह करके हम फाइल कर सकते हैं।
आई होप कि ये वीडियो आपको आ, समझ आ गया होगा, अब क्लियर हो गया होगा कि आप कहाँ पर divorce पिटीशन डालेंगे। अब कब डालेंगे ये भी हम जानेंगे आने वाले वीडियोस में कि कब हम divorce फाइल करेंगे, किस कंडीशन में हम divorce फाइल कर सकते हैं। इससे पहले हमने जाना था कि 498 ए में पति को जेल जाना जरूरी नहीं है, ठीक है। जेल जाने से कैसे बच सकते हैं आप, ये हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे आई बटन में, आप वहां से जाकर के देख सकते हैं। पत्नियां मेंटेनेंस कैसे ले सकती हैं, मेंटेनेंस को कैसे बढ़वा सकती हैं, ये भी हम आपको अगले वीडियो में बताएंगे। और हमने पहले भी बताया है कि मेंटेनेंस 125 में कैसे मिलता है, वो भी हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं।